तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग कुछ नया सीखने वाले हैं, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं बोर्ड पर लिखा हुआ, और देखकर तो आप लोग लग रहा है कि कुछ urdu grammar का नया टॉपिक, नया नॉलेज आप लोगों को मिलने वाला है urdu grammar में। तो बिल्कुल आप लोग सही सोच रहे हैं। urdu grammar में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसका नाम है aerab। aerab ka byan आज के इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, क्योंकि इसके पिछले साल का मैं क्वेश्चन पेपर देखी, अभी तो 2023 चल रहा है ना, तो 2023 में जो एग्ज़ाम हुआ टेंथ और ट्वेल्थ का, तो क्वेश्चन पेपर में उठा कर देखी तो aerab से दो क्वेश्चन पूछा गया था। तो ऑब्वियसली बात है कि 2024 के आप लोगों के एग्ज़ाम में aerab से क्वेश्चन पूछा जाएगा, इसीलिए इंपॉर्टेंट समझते हुए aerab जो ये टॉपिक है urdu grammar का, इंपॉर्टेंट समझते हुए इसको मैं पढ़ा रही हूँ। तो इसीलिए वीडियो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अंत तक इस बिना स्किप किए देखिएगा और हर एक पॉइंट को ध्यान से समझिएगा ताकि 100% कंसेप्ट क्लियर हो जाए और 1% भी डाउट ना बचे। So now without any delay let's go to start. Starting में ही आप लोग वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दें, उसके बाद से जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दें। अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। हो सकता है कि बोर्ड पर लिखा हुआ आप लोगों को थोड़ा सा धुंधला दिखाई दे रहा होगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों का कमेंट आता है कि बोर्ड पर लिखा हुआ साफ साफ नहीं दिखाई देता है। तो वो इसलिए क्योंकि आपका मोबाइल जो वीडियो आप लोग प्ले किए हैं वीडियो की क्वालिटी लो है, इसी वजह से आप लोग क्वालिटी बढ़ा लीजिए। वीडियो के कोने में थ्री डॉट आता है, क्लिक करेंगे थ्री डॉट पे तो वीडियो की क्वालिटी बढ़ाने का ऑप्शन आएगा। 480 पिक्सल नहीं तो 720 पिक्सल में कर कर देखिए, या फिर आप लोग जूम भी कर सकते हैं। जो भी बोर्ड पर लिखा हुआ आप लोगों को पढ़ना है, क्या लिखा है, अगर साफ साफ नहीं दिखाई दे रहा है तो क्वालिटी बढ़ाकर जूम कर लें, एकदम बड़ा बड़ा दिखाई देगा। ठीक है, तो I hope आप लोगों को इतना समझ में आ गया होगा। चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं aerab ka byan, क्योंकि इससे दो क्वेश्चन पूछा जाता है और मैं नहीं चाहती कि हमारे स्टूडेंट दो क्वेश्चन aerab से छोड़ कर आए, क्योंकि उतना टफ भी नहीं है। aerab किसे कहते हैं ज़रा समझिए, यही सबसे पहला डाउट आप लोग के माइंड में सबसे पहला डाउट उठा होगा कि aerab किसे कहते हैं। सुनिए, aerab कहते हैं वह वैसे हरकत या फिर अलामात को जिनकी मदद से हर्फ यानी कि अक्षर, दो या फिर दो से ज़्यादा अक्षर को आपस में मिलाया जाता है, आपस में जोड़कर एक शब्द बनाया जाता है, उस तरह के हरकत और अलामात को कहते हैं aerab। तो उस तरह के हरकत कौन हो सकते हैं? ज़बर ज़ेर पेश, इसी से ज़बर ज़ेर पेश तशदीद, ये जितने भी हैं अलामत, इन्हीं के ज़रिए तो, इन्हीं की मदद से तो हम कोई भी शब्द बनाते हैं, ज़बर ज़ेर पेश तशदीद वगैरह लगाकर। तो आप यूँ कह सकते हैं कि ज़बर ज़ेर पेश तशदीद को ही क्या कहा जाता है? aerab कहा जाता है। देखिए बाहर से थोड़ा साउंड आ रहा है, आवाज़ें आ रही हैं, लेकिन उसको इग्नोर करना है। एक बार फिर से सुन लीजिए, ज़बर ज़ेर पेश तशदीद, ये सब क्या है? ये सब हरकत और अलामात, जितने भी हरकत और अलामात हैं जिनके ज़रिए, जिनकी मदद से शब्द यानी कि लफ्ज़ को बनाया जाता है, एक से ज़्यादा लफ्ज़ हम लोग बनाते हैं, वाक्य बनाते हैं यानी कि सेंटेंस, जुमले बनाते हैं, तो उस तरह की हरकत या फिर अलामात को क्या कहते हैं? aerab. तो यूँ कह सकते हैं आप लोग कि ज़बर ज़ेर पेश को ही क्या कहा जाता है? aerab कहते हैं। तो aerab ka byan आज के इस वीडियो में हम लोग चलिए समझ लेते हैं। सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि अलिफ़ की कितनी किस्में होती हैं। अलिफ़, जी हाँ, अलिफ़ आप लोग जानते हैं ना, ऐसे लिखा जाता है, बस खड़ा लकीर ऐसे खींच दीजिए तो ये हो गया अलिफ़ उर्दू में, ठीक है। तो अलिफ़ की दो टाइप होती है। कितने टाइप? दो टाइप। पहला जो टाइप है वो है alif mamdudah और दूसरा है alif maksura. याद रखिएगा, अलिफ़ के दो टाइप, सबसे पहला है alif mamdudah और दूसरा है alif maksura. किस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है आप लोगों के एग्जाम में, ये भी मैं बता दे रही हूँ। और ये urdu grammar ये नहीं आप लोग सोचिएगा कि सिर्फ टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के लिए है, ये तो टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के लिए है, लेकिन साथ साथ ऑल टाइप ऑफ एंट्रेंस और कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए है। चाहे आप नाइन्थ में हो, टेंथ में हो, इलेवेंथ में हो, ट्वेल्थ में हो, या फिर किसी कॉम्पिटिटिव या फिर एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, सभी के लिए ये urdu grammar मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसीलिए आप लोग अंत तक बेझिझक देखिए और हर एक पॉइंट को ध्यान से समझिए। तो अलिफ़ की दो किस्में, alif mamdudah और alif maksura. alif mamdudah किसे कहते हैं? जिस अलिफ़ को जिस अलिफ़ को खींच कर पढ़ा जाए उस अलिफ़ को कहा जाता है alif mamdudah. जैसे कि देखिए, अलिफ़ के ऊपर मद लगा दी मैं और इसमें मीम जोड़ दी, तो ये क्या पढ़ा जाएगा? आम। आम पढ़िए तो ज़रा, आम। अलिफ़ के ऊपर क्या लगा है? मद। अलिफ़ के ऊपर जब भी मद लगता है, जिस भी अक्षर के ऊपर मद लगता है उसको खींच कर पढ़ा जाता है। तो देखिए, अलिफ़ के ऊपर मद लगा है, आम। आम जब आप लोग पढ़ेंगे या फिर बोलेंगे तो आ, आ को थोड़ा देर तक खींचा जाता है, आम। तो ये जो अलिफ़ है इसको खींच कर हम लोग पढ़ रहे हैं, आम। तो इस अलिफ़ को क्या कहेंगे? alif mamdudah कहेंगे। क्या कहेंगे? alif mamdudah. अब यहाँ से सवाल किस तरह से पूछता है, बस एकदम आसान सा सवाल पूछता है। क्वेश्चन पूछता है कि दर्ज ज़ैल में कोई भी एक शब्द उठा कर दे देगा। मान लीजिए आदाब दे दिया, आदाब, ठीक है, यहाँ पर मैं लिख दे रही हूँ आदाब। आदाब इस लफ्ज़ में कौन सा aerab है, ठीक है, उसमें दिया रहेगा alif mamdudah, ठीक है, और उसके बाद से waw maroof, waw majhool, बहुत सारा ऑप्शन दे देगा। तो आप लोग खुद सोचिए ना कि आदाब, जब आदाब पढ़ा जाता है, आदाब, आदाब, तो आ, ये जो अलिफ़ के ऊपर मद लगा इसको खींच कर पढ़ा जाता है, आदाब, आम, आदाब, आदम, ठीक है, आदम भी हो गया। तो ये जितने भी हैं ना, ये जितने भी लफ्ज़, ये जितने भी शब्द, इनके इनमें क्या है, अलिफ़ को खींच कर पढ़ा जा रहा है। तो इस तरह के अलिफ़ को क्या कहेंगे? alif mamdudah कहेंगे। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। समझाने के लिए एक ही बात को मैं बार बार रिपीट करती हूँ ताकि बेहतर तरीके से समझ में आए, ठीक है। अब देखिए, alif maksura कहते हैं जिस अलिफ़ को खींच कर ना पढ़ा जाए। नॉर्मली आप लोग कुछ ऐसे हर्फ देखे होंगे, कुछ ऐसे अक्षर जिनके ऊपर खड़ा ज़बर लगा रहता है, जैसे कि देखिए अदना, अदना में देख रहे हैं ये जो खड़ा ज़बर है ना, ये खड़ा ज़बर, ये खड़ा ज़बर लगने की वजह से इसको अदनी ना पढ़कर अदना पढ़ा जा रहा है, अदना तो ऊपर खड़ा। और अदना जब आप लोग पढ़ रहे हैं तो अदना, ये जो अलिफ खड़ा ज़बर है इसको खींच कर आप लोग थोड़ा ना पढ़ रहे हैं, इसको समझ लीजिए अलिफ खड़ा ज़बर इसको बोला जाता है, लेकिन आप लोग इसको अलिफ समझिए, ठीक है, क्योंकि अलिफ बड़ा लिखा जाता है, जिस तरह ये अलिफ लिखा है ना उसी तरह ये भी खड़ा ज़बर है, ठीक है, तो इसको आप लोग अलिफ समझ लीजिए। अब इसको आप लोग जब अदना पढ़ रहे हैं तो इसको खींच कर थोड़ा ना पढ़ा जाए, जिस तरह आम को खींच कर पढ़ा जाता है आम, आदम, आदाब, उस तरह अदना को खींच कर नहीं पढ़ा जा रहा है, अदना डायरेक्ट बोल दिया जा रहा है अदना, यानी कि लास्ट में जो अलिफ है ये खड़ा ज़बर, इसको खींच कर नहीं पढ़ा जा रहा है। तो इस तरह के, इस तरह के अलिफ को क्या कहते हैं, alif maksura कहते हैं, याद रखिएगा। अदना या फिर आला, आला लिखा हुआ दिखाई देता होगा, ये के ऊपर इस तरह खड़ा ज़बर रहता है तो आला हम लोग पढ़ते हैं, आला, आला दर्जा का है, तो आला मतलब लास्ट में जो अलिफ है उसको ज़्यादा खींच कर नहीं पढ़ा जाता है, ठीक है। या फिर आप लोग बोल सकते हैं अनार, अनार, अनार नॉर्मली आप लोग अनार पढ़ेंगे, अब ये थोड़ा ना बोलेंगे अनार, इस तरह थोड़ा ना होता है, अनार डायरेक्ट एक ही बार में बोल देते हैं। लेकिन आम जो पढ़ा जाएगा वो खींच कर पढ़ा जाएगा, आम, आदाब, आदम, ठीक है। तो ये हो गया alif mamdudah जिसको खींच कर पढ़ा जाए, और ये हो गया alif maksura जिसको खींच कर नहीं पढ़ा जाए, जैसे कि अनार, अंगूर, अदना, आला, ठीक है। यहाँ तक तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। समझ में आ रहा है तो कमेंट में लिख कर ज़रूर बताएं ताकि हमें भी पता चल रहे कि आप लोगों को समझ में आ रहा है कि नहीं, ठीक है। और कोई भी कंफ्यूजन हो रहा है तो भी कमेंट में लिख लीजिएगा ताकि अगले वीडियो में उस कंफ्यूजन में उस कंफ्यूजन को मैं क्लियर कर दूँ, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नून को समझते हैं। नून की दो किस्में होती हैं, अलिफ़ की भी दो किस्में, alif mamdudah और alif maksura. उसी तरह नून की भी दो किस्में। क्वेश्चन दो ही तरह से पूछ सकता है, यहाँ से aerab से दो ही तरह से क्वेश्चन पूछेगा। कोई भी एक लफ्ज़ उठा देगा और बोलेगा कि इस लफ्ज़ में कौन सा aerab है, या फिर इस लफ्ज़ में अलिफ़ का कौन सा किस्म है, alif mamdudah है कि alif maksura है, ऑप्शन दे देगा, आप लोगों को बताना होगा। या फिर क्वेश्चन इस तरह से पूछ सकता है कि दर्ज ज़ैल में alif mamdudah कौन है, या फिर दर्ज ज़ैल में noon zahirah कौन है, या फिर दर्ज ज़ैल में waw majhool कौन है, दर्ज ज़ैल में haae malfuza कौन है। दर्ज ज़ैल का मतलब होता है निम्नलिखित में से, ठीक है। तो इसी तरह से क्वेश्चन पूछ देता है कि दर्ज ज़ैल में waw maroof कौन है, दर्ज ज़ैल में yaae maroof कौन है, yaae majhool कौन है। इसी तरह से क्वेश्चन। जब आप लोग समझ जाएंगे कि अलिफ, नून, वाव, हे और ये इनकी कितनी किस्में हैं और कौन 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 सी किस्में को क्या क्या कहा जाता है, ठीक है, तो फिर आप लोग आसानी से आंसर दे पाएंगे। तो समझिए अब नून की किस्मों को। नून के भी दो टाइप होते हैं अलिफ़ की तरह, अलिफ़ का भी दो टाइप, उसी तरह नून का भी दो टाइप, noon zahirah और दूसरा होता है noon gunnah. noon gunnah को नून बातिना भी कहते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और देखिए noon zahirah, जिस नून को लिखा भी जाए और पढ़ा भी जाए, उस नून को कहा जाता है noon zahirah. मतलब जिस नून को प्रोनाउंस किया जाए, जैसे कि देखिए मैं लिख दी मन, मन में डायरेक्ट नून को पढ़ा जा रहा है मन। मैं लिख दी तन, तन में नून को पढ़ा जा रहा है ना, मन तन। उसके बाद से मैं लिख दी आन, ठीक है, बान, तान लिख दी, ठीक है, शान लिख दी, शान, ठीक है। तो इसमें नून को पढ़ा भी जा रहा है और लिखा भी जा रहा है, मन, तन, आन, बान, तान, शान वगैरह, लास्ट में नून को पढ़ा जा रहा है। लेकिन noon gunnah या फिर नून बातिना उस तरह के नून को कहते हैं जिसको लिखा तो जाता है लेकिन उसको नाक से पढ़ा जाता है, ठीक है। और लिख लिखने में भी बीच में ये नून नून ये जो नून है इसके बीच में जो नुक्ता दिया जा रहा है, ये बिंदु दिया जा रहा है, इस नून को noon gunnah में बिंदु दिया ही नहीं जाता, नुक्ता नहीं दिया जा सकता है। जैसे कि देखिए एग्जाम्पल देकर समझाऊंगी ना तो अच्छे तरीके से समझ में आएगा। देखिए मीम अलिफ जुड़कर माँ और ये क्या है noon gunnah, इस नून के बीच में इस तरह वाला नुक्ता नहीं है, जो बीच में नुक्ता दिया गया है ना बिंदु, यहाँ पर नहीं दिया जाता है। तो जिस नून में नुक्ता ना हो, बिंदु ना हो, उस तरह के नून को कहते हैं noon gunnah, ठीक है। तो मीम अलिफ जुड़कर माँ और noon gunnah, इसको क्या पढ़ा जाएगा, माँ माँ। अब देखिए नून को लिखा गया है, लिखा गया है, आधा लिखा गया और आधा पढ़ा भी जा रहा है। इसमें नून को पूरा लिखा गया था, नून में बिंदु था, नुक्ता था और इसको पढ़ा भी जा रहा था पूरा, जैसे कि मन, तन, आन, बान, तान, शान, लास्ट में नौ नून को नौ को पढ़ा जा रहा था। लेकिन इसमें देखिए माँ, मीम अलिफ जुड़कर माँ और noon gunnah, नून को भी आधा लिखा गया है, यानी कि बीच में नुक्ता नहीं दिया गया है, आधा लिखा गया है, साथ साथ इसको आधा पढ़ा भी जा रहा है, माँ माँ माँ, यानी कि लास्ट में ये noon gunnah है, इसको नाक से पढ़ा जा रहा है, माँ, कहाँ, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आ रहा है, कहाँ, जहाँ, तहाँ, ये जितना भी लास्ट में क्या है, लास्ट में noon gunnah आता है, उसको हम लोग नाक से पढ़ते हैं, ठीक है। तो I hope इतना समझ में आ गया होगा। तो ये दो टाइप के नून होते हैं, noon zahirah और noon gunnah, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, याद रहेगा ना noon zahirah, एक बार और बता दे रही हूँ ताकि बेहतर तरीके से समझ में आए। noon zahirah जिस नून को पूरा लिखा जाए और पूरा पढ़ा भी जाए, मन, तन, आन, बान, तान, शान वगैरह। लेकिन noon gunnah जिस नून को आधा लिखा जाता है, यानी कि बीच में नुक्ता नहीं दिया जाता है और उसको आधा पढ़ा भी जाता है, यानी कि नाक से पढ़ा, जैसे कि माँ, कहाँ, जहाँ, ठीक है, जमा होता है ना, तो वो उस तरह के नून को noon gunnah कहते हैं। अब आइए समझते हैं वाव किसे, मतलब वाव तो आप लोग जानते हैं, वाव ऐसे लिखा जाता है, लेकिन वाव की कितनी किस्में हैं? वाव की तीन किस्में हैं, इसीलिए मैं इसको बीच में लिखी हूँ। वाव की कितनी किस्में? तीन किस्में। पहला है तीन टाइप, पहला टाइप है waw maroof, दूसरा टाइप है waw majhool, और तीसरा टाइप क्या है, waw madulah।
ये तीन टाइप है, ज़रा समझिए किसे कहते हैं। waw maroof उस तरह के वाव को कहते हैं जिस वाव से पहले वाले हर्फ पर पेश हो और उस वाव को खींच कर पढ़ा जाए। जिस तरह यहाँ पर अलिफ को खींच कर पढ़ रहे थे, बिल्कुल उसी तरह waw maroof उस तरह के वाव को कहते हैं जिसको खींच कर पढ़ा जाए और उस वाव से पहले वाले हर्फ पर पेश पाया जाए, ठीक है, उस तरह के वाव को कहते हैं waw maroof. एग्जाम्पल लेकर समझते हैं, जैसे कि देखिए मैं लिख दी नूर, तो नूर देखिए नून के ऊपर क्या है, पेश है, यहाँ पर क्या है, पेश है, भले लिखा नहीं गया है, उर्दू में तो ज़बर ज़ेर पेश वगैरह नहीं लिखा जाता है, तो यहाँ पर नून के ऊपर क्या है, पेश है, और जस्ट इसके बाद क्या है, वाव। और ये जो वाव है जब आप लोग इसको पढ़ेंगे नूर, यानी कि नूर, नूर का मतलब नूर को ये जो वाव है इसको खींच कर पढ़ा जा रहा है। देखिए इस वाव से पहले क्या है, नून, और नून के ऊपर क्या पाया जा रहा है, पेश, यानी कि waw maroof उस तरह के वाव को कहते हैं जिसके पहले वाले हर्फ पर पेश पाया जाता हो और उस वाव को खींच कर पढ़ा जाता हो, जैसे कि नूर, ठीक है, नूर हो गया, उसके बाद से हो गया हुजूर, हाँ हुजूर, ये भी बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, हुजूर, हुजूर में लिख दी। देखिए वाव है, वाव के पहले ज़्वाद है और ज़्वाद के ऊपर क्या है, पेश है, तभी तो ज़ू पढ़ा जा रहा है ना, तो हुजूर, नूर, हुजूर, शुरूर, ठीक है, या फिर शऊर, ये सब क्या है, जिस वाव को खींच कर पढ़ा जाए उस तरह के वाव को क्या कहते हैं, waw maroof कहते हैं। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब देखिए waw majhool, बस इसका अपोजिट कर दीजिए, जिस वाव को खींच कर ना पढ़ा जाए और उस वाव के पहले वाले अक्षर पर भी क्या हो, पेश हो। जैसे कि देखिए चोर मैं लिख दी, चोर, डायरेक्ट चोर पढ़ा जा रहा है, इसको नूर यानी कि खींच कर पढ़ा जा रहा था, हुजूर, शऊर, इसको खींच खींच कर पढ़ा जा रहा था, लेकिन देखिए चोर, डायरेक्ट चोर बोल दिया जा रहा है। अभी इस तरह थोड़ा ना पढ़ा जा रहा है कि चोर, इस तरह थोड़ा ना बोला जा रहा है खींच कर, डायरेक्ट चोर हम लोग बोलते हैं, चोर आया है तो चोर, डायरेक्ट इस वाव को खींच कर नहीं ना पढ़ रहे हैं, डायरेक्ट चोर बोल दे रहे हैं। उसी तरह मोर लिखना हो तो मोर लिख देंगे हम लोग, जोर लिखना है तो जोर लिख देंगे। लेकिन यहाँ पर देखिए दूर, दूर पढ़ना हो, दूर बोलना हो तो आप लोग थोड़ा दूर को खींच कर पढ़ते हैं, दूर, वह दूर चला गया है, वो मुझसे दूर चला गया है, तो दूर, इसको खींच कर पढ़ा जा रहा है, ठीक है, इस वाव को क्या किया जा रहा है, खींच कर पढ़ा जा रहा है, तो इसको बोलेंगे waw maroof. लेकिन यहीं पर देखिए चोर, मोर, जोर, इसको, इस वाव को खींच कर नहीं पढ़ा जा रहा है, इसलिए इस तरह के वाव को क्या कहेंगे, waw majhool कहेंगे, ठीक है। अब लास्ट जो बचा है waw madulah, उस तरह के वाव को कहते हैं जिस वाव को तो लिखा जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता है। जैसे कि देखिए मैं लिख दी ख्वाब, इसको बहुत सारे लोग ख्वाब भी पढ़ते हैं और बहुत सारे लोग ख्वाब भी पढ़ते हैं, लेकिन इसका सही प्रोनाउंसिएशन ख्वाब होता है। ख्वाब यानी कि इस, ये जो वाव है इसको लिखा गया है, इसको लिखा गया है लेकिन पढ़ा नहीं जाता है। इसको क्या पढ़ा जाएगा, ख्वाब ना पढ़ के ख्वाब पढ़ा जाएगा। क्या पढ़ा जाएगा, ख्वाब। ख्वाब, मैंने ख्वाब में देखा कि मैं डिजिटल बोर्ड पर पढ़ा रही हूँ। वैसे यही मेरे लिए डिजिटल बोर्ड है, लेकिन आप लोगों का दुआ रहेगा ना आप लोगों का प्यार रहेगा, आप लोगों का सपोर्ट रहेगा तो बहुत जल्द डिजिटल बोर्ड भी लग जाएगा, ठीक है। बस आप लोगों का सपोर्ट चाहिए। तो खैर यहाँ पर समझिए वाव मादुला किसे कहते हैं। I hope आप लोगों को समझ में भी आ गया होगा। जिस वाव को लिखा जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता है, इसको क्या लिखा गया है? ख्वाब लिखा गया है लेकिन पढ़ा क्या जाएगा? ख्वाब पढ़ा जाएगा। ख्वाब लिखा गया है लेकिन पढ़ा क्या जाएगा? ख्वाब पढ़ा जाएगा। उसी तरह हो गया ख्वाहिश, क्या हो गया? ख्वाहिश। तो इसको भले ही लिखा गया है ख्वाहिश लेकिन पढ़ा क्या जाएगा? ख्वाहिश। मेरी ख्वाहिश है कि मैं इस मतलब भारत देश का प्रधानमंत्री बन जाऊं। मेरी ख्वाहिश है कि मैं अपने एरिया में टॉप लाऊं। आप लोग ऐसे सोचते होंगे, ठीक है। जो भी आप लोगों का ख्वाहिश है, मेरी ख्वाहिश है कि आज दिन भर मैं मोबाइल देखूं, तो जो भी है ख्वाहिश, बहुत सारे लोग बोलते हैं, ये भी ठीक है, आप लोग ख्वाहिश भी बोल सकते हैं, लेकिन सही प्रोनाउंसिएशन जो होता है वो ख्वाहिश होता है। तो ख्वाब, ख्वाहिश, ठीक है। इसमें जो वाव है ये क्या है? वाव मादुला है, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब आते हैं हे पर। अब देखिए इस हे को ना बहुत सारे लोग हे बोलते हैं और हे पढ़ते हैं, लेकिन कई कई जगह पर, कई कई क्षेत्र में कुछ ऐसे भी लोग हैं जिस इस जो इस हे को हाय पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? हाय। देखिए अगर आप जिस एरिया में रह रहे हैं ना उससे 10-15 किलोमीटर दूर आगे निकल जाएंगे तो आपके लैंग्वेज में जो भाषा आप लोग बोलते हैं ना उसमें थोड़ा सा परिवर्तन आता है। उसी तरह जिस क्षेत्र में आप रहते हैं और जिस तरह के नॉलेज गेन करते हैं, वहीं दूसरे क्षेत्र में रहने वाले लोगों का जो नॉलेज होगा ना उन उस क्षेत्र के हिसाब से होगा। तो अभी देखिए जो लोग इसको हे पढ़ते हैं वो भी सही पढ़ते हैं और जो इस हे को हाय पढ़ते हैं वो भी ठीक पढ़ते हैं। अब देखिए मेरे मौलवी साहब हम हमको जो है ना, मेरे मौलवी साहब मुझको इसको हे ही पढ़ाए थे। अब कई जगह ऐसा है, कई ऐसे क्षेत्र में इसको हे ना पढ़ाकर हाय पढ़ाया जाता है, तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप इसको हे पढ़ते हैं तो भी ठीक है, हाय पढ़ते हैं तो भी ठीक है, ठीक है। चलिए, तो हे की दो किस्में हैं। वैसे तो मैं इसको हे ही पढ़ती हूँ क्योंकि मैं बचपन से ही हे पढ़ते आई हूँ और इसको ये पढ़ते आई हूँ। बहुत सारे लोग इसको याय पढ़ते हैं, याय, इस ये को याय पढ़ते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। हे की भी दो किस्में, haae malfuzi और haae mukhtafi. याद रखिएगा, haae malfuzi और haae mukhtafi. ज़रा समझिए कि haae malfuzi और haae mukhtafi किसे कहते हैं। haae malfuzi, haae malfuzi उस तरह के हाय यानी कि उस तरह के हे को कहते हैं जिस हे को खूब जाहिर करके पढ़ा जाए, मतलब जिस हे को पढ़ा जाए, लिखा भी जाए और पढ़ा भी जाए, उस तरह के हे को क्या कहते हैं? haae malfuzi. जैसे कि देखिए मैं लिख दी वाह, तो वाह इसमें हे है ना, ये हे है, तो हे को लिखा भी गया है और पढ़ा भी जाता है। वाह वाह जब आप लोग बोलते हैं तो वाह लास्ट में ह बोलते हैं ना, यानी कि वाह में हे को लिखा भी जाता है और पढ़ा भी जाता है। तो इस तरह के हे को क्या कहेंगे? haae malfuzi. उसी तरह है मैं लिख दी बादशाह, बादशाह, तो बादशाह में लास्ट में क्या है? हे, तो बादशाह लास्ट में इस हे को भी लिखा भी जा रहा है और पढ़ा भी जा रहा है।
इस तरह एक और एग्जाम्पल ले लीजिए, राह, ठीक है, या फिर ईदगाह, ये सब क्या है, haae malfuzi का एग्जाम्पल है, ईदगाह, ठीक है। ज़रा फास्ट में लिखती हूँ ना तो थोड़ा सा राइटिंग में परिवर्तन आ जाता है, ठीक है। तो वाह, बादशाह, राह, ईदगाह, ये जितने भी लफ्ज़ हैं इसमें हे पाया जा रहा है, मतलब हे लिखा गया है और पढ़ा भी जाता है। तो इस तरह के हे को क्या कहेंगे, haae malfuzi. ये तो एक समझना है बहुत ही ज़्यादा आसान है, बस इसका अपोजिट कर दीजिए। haae mukhtafi उस तरह के हे को कहते हैं जिस हे को लिखा तो जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता है। जैसे कि मैं लिख दी जामा, जामा लिख दी, जामा समझते हैं ना, पहनने वाला जामा। तो जामा, देखिए मीम में क्या है, हे है, ज़रा मैं इसको और अच्छे से लिख दूँ। देखिए इस मीम में क्या है, हे है, लेकिन इस हे को लिखा तो गया है लेकिन क्या पढ़ा जा रहा है, नहीं पढ़ा जा रहा है। जामा हो गया। और एग्जाम्पल मैं लिख दे रही हूँ, जामा के साथ साथ दूसरा क्या एग्जाम्पल हो जाएगा, ज़माना, ठीक है, ज़माना हो गया। और क्या एग्जाम्पल हो जाएगा, ज़माना हो गया, रवाना हो गया, haae mukhtafi का। और, और मुझे ज़्यादा एग्जाम्पल नहीं माइंड में आ रहा है, रवाना भी लिख दे रही हूँ मैं, रवाना, रवाना हो गया, जामा हो गया, रवाना हो गया, ठीक है। परवाना भी हो सकता है, हाँ परवाना भी हो सकता है, या फिर आप बोल सकते हैं परवाना, रवाना, परवाना, और उसके साथ साथ आप बोल सकते हैं खाका, हाँ खाका भी आप लोग कह सकते हैं। ये देखिए खाका, खाका, ठीक है। तो ये जितने भी हैं लफ्ज़, इनके इन लफ्ज़ के लास्ट में क्या है, हे लगा हुआ है। देखिए जामा में लास्ट में हे है, ज़माना में लास्ट में नून में हे जुड़ा हुआ है, रवाना में लास्ट में क्या है, हे है, खाका में लास्ट में क्या है, हे है। लेकिन क्या इस हे को पढ़ा जा रहा है, नहीं पढ़ा जा रहा है। क्या पढ़ रहे हैं हम लोग, जामा पढ़ रहे हैं, ज़माना थोड़ा ना पढ़ रहे हैं, ज़माना पढ़ रहे हैं। रवाना होता है, खाका पढ़ा जाता है, लेकिन लिखा क्या जाता है, खाकह लिखा जाता है। तो लास्ट में क्या है, ह है, लेकिन ह नहीं पढ़ा जा रहा है, खाका पढ़ा जा रहा है, खाका, ठीक है। तो इस तरह के हे को क्या कहेंगे, haae mukhtafi. तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। देखिए अब क्वेश्चन कहीं से भी आप लोग के एग्जाम में पूछे, छोड़ कर नहीं आना है, क्योंकि इंपॉर्टेंट समझते हुए मैं आप लोगों को aerab को पढ़ा रही हूँ, ताकि आप लोग aerab से क्वेश्चन कोई भी आए छोड़ कर आप लोग नहीं आए, हंड्रेड परसेंट करेक्ट बना कर आए। अगर आप लोग को इतना समझ में आ गया ना तो समझिए आप लोग आसानी से बना सकते हैं। अब देखिए लास्ट बचा हुआ है छोटी ये, ये जो छोटी ये है इसकी दो किस्में होती है। आप नॉर्मली इसको ये ही बोलिए, ये की दो किस्में, बहुत सारे लोग इसको क्या बोलते हैं, याए पढ़ते हैं, और नॉर्मली देखिए याए ही आप बोल सकते हैं, पढ़ा भी जाता है, ये भी पढ़ सकते हैं और याए भी पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस ये की दो किस्में हैं, yaae maroof और yaae majhool. yaae maroof किसे कहते हैं? सबसे पहले तो आप लोग यहाँ पर ये को समझिए। आप लोग पढ़े होंगे एक छोटी ये होता है और एक बड़ी ये होता है, तो ध्यान में रखिएगा छोटी वाली ये को ना yaae maroof कहते हैं। छोटी वाली ये, यहाँ पर मैं लिख भी दे रही हूँ डैश देकर, छोटी वाली ये, ठीक है। और बड़ी वाली ये को yaae majhool कहते हैं। ये वाली बड़ी ये है तो इस बड़ी वाली ये को क्या कहते हैं, yaae majhool. ज़रा यहाँ पर समझिए कि yaae maroof मतलब किस तरह से पहचानेंगे कि कौन से लफ्ज़ में yaae maroof है। समझिएगा, yaae maroof छोटी ये रहता है उसी को कहते हैं, जिस लफ्ज़ में छोटी ये पाया जाएगा उसको कहेंगे yaae maroof. कैसे पता चलेगा कि किसी हर्फ में yaae maroof है? अगर मैं लिख दी यहाँ पर अमीर और यहाँ पर मैं लिख दी चले, ठीक है, चले, तो बताइए इन दोनों में yaae maroof और yaae majhool कौन है, ज़रा बता दीजिए तो आप लोग हमें, अगर आप लोग जानते हैं तो। yaae maroof यानी कि छोटी ये किस में है और yaae majhool यानी कि बड़ी ये किस में है। आप लोग ध्यान से देखेंगे तो आप लोग को पता चलेगा कि अलिफ है, मीम है, ये अमीर लिखा गया है और ये चले लिखा है, ठीक है। यहाँ पर अलिफ है, मीम है और मीम के नीचे ज़ेर मानकर यहाँ पर इसको कौन सा वाली ये माना गया है कि इसको मी पढ़ा जा रहा है, अमी, इसको मी क्यों पढ़ा जा रहा है? इस ये को कौन सा ये माना गया होगा, छोटी ये माना गया होगा कि बड़ी ये माना गया होगा? तो इस ये को छोटी ये माना गया है, तभी तो मीम के नीचे ज़ेर मानकर छोटी ये जुड़कर क्या हुआ है, मी, अ मी और रे से र, अमीर। यानी कि इस ये जो ये है ये कौन सा वाली ये है, तो ये वाला ये जो है छोटी वाली ये है। और वहीं पर चले में देखिए चे है, चे से चा हो गया और लाम है, लाम के नीचे ज़ेर पाया जा रहा है तभी तो ले पढ़ा जा रहा है ना, तो लाम के नीचे ज़ेर और डायरेक्ट ये दिख जा रहा है कि इस लाम में क्या है, बड़ी ये जुड़ा हुआ है, कौन सा ये, बड़ी ये, तो लाम के नीचे ज़ेर और बड़ी ये जुड़कर ये एक ही मात्रा में बदल गया है, यानी कि ले बन गया है, तो चले। तो यहाँ पर इस वाले शब्द में yaae majhool है यानी कि बड़ी ये है। तो याद रखिएगा yaae maroof जब भी पहचानना हो ना कि कौन से लफ्ज़ में है yaae maroof, तो उसको पढ़ कर देखिएगा, वो लफ्ज़ में ना ये को, जिस ये को खींच कर पढ़ा जाए उसको yaae maroof बोल दीजिएगा। जैसे कि देखिए अमीर, अमीर में ये को एकदम पूरे तर, मतलब अच्छे तरीके से पढ़ा जा रहा है, डायरेक्ट दिख जा रहा है कि इसमें ये है, ये को खींच कर पढ़ा जा रहा है, पूर्ण रूप से पढ़ा जा रहा है, अमीर, अमीर, गरीब, ठीक है। तो अमीर, अगर मान लीजिए मैं लिख दी गरीब यहाँ पर, ठीक है, गरीब लिख दी, गरीब, ठीक है। तो देखिए गरीब, गरीब यानी कि डायरेक्ट ये जो है ना साफ साफ दिखाई दे रहा है, साफ साफ प्रोनाउंस हो रहा है, पढ़ा जा रहा है और थोड़ा हल्का सा खींच कर भी पढ़ा जा रहा है। तो गरीब, अमीर, मैं लिख दी छोटी, तो छोटी में देखिए, छोटी में लास्ट में क्या है, छोटी ये है यानी कि yaae maroof है। छोटी, बड़ी, गरीब, अमीर, ये सब किसका एग्जाम्पल हो गया, ये सब हो गया yaae maroof का। और वहीं पर अगर आप लोग ध्यान दें तो बड़े, बड़े, चले, और मैं लिख दी शेर, हाँ शेर बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, शेर। इस शेर में आप लोग ज़रा इस शेर को पढ़कर देखिए, क्या शेर में ये को खींच कर पढ़ा जा रहा है? नहीं। गरीब, अमीर, छोटी, बड़ी, इसमें डायरेक्ट ये समझ में आ जा रहा है कि हाँ इसमें ये है, ये को साफ साफ पढ़ा जा रहा है, तो इसको बोल दिए yaae maroof. लेकिन शेर में देखिए, शेर में ये को खींच कर नहीं पढ़ा जा रहा है, डायरेक्ट बोल दिया जा रहा है शेर, चले, बड़े। तो इस तरह के लफ्ज़ में जो ये पाया जा रहा है ना, इस ये को आप लोग क्या कहेंगे? yaae majhool कहेंगे। नॉर्मली आप लोग इतना याद रखिएगा कि छोटी ए को yaae maroof और बड़ी ए को या, yaae majhool. और कौन से लफ्ज़ में छोटी ए है और कौन से लफ्ज़ में बड़ी ए है, ये पता करने के लिए आप उस लफ्ज़ को पढ़ कर देखिए। जब ये को साफ साफ पढ़ा जाएगा, पढ़ने से पता चल जाएगा कि इसमें ये है, जैसे कि अमीर, गरीब, छोटी, बड़ी, डायरेक्ट पता चल रहा है जा रहा है कि इसमें ये है, ये को साफ साफ पढ़ा जा रहा है, तो वो उसमें समझ जाइएगा कि छोटी ये है। और जिस लफ्ज़ में ये को खींच कर ना पढ़ा जाए, साफ साफ नहीं समझ में आए, जैसे कि शेर, चले, बड़े, डायरेक्ट बिना खींचे ही ये को पढ़ दिया जा रहा है, तो इस तरह के ये को समझ जाइएगा कि इस तरह इस तरह के लफ्ज़ में कौन सा ये होगा, तो बड़ी ये होगा। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। बहुत ही मेहनत के साथ आप लोगों को समझाने की कोशिश की हूँ। अगर समझ में आया है तो कमेंट में लिख कर बताइएगा कि हाँ हर एक एक पॉइंट समझ में आया है, एक परसेंट भी डाउट नहीं बचा है। अगर डाउट बचा भी है तो कमेंट में लिख कर पूछिए, हो सकेगा तो मैं अगले वीडियो में उस कन्फ्यूज़न को क्लियर कर दूँ। ठीक, अब आइए हम लोग फाइनली दो मिनट में रिवाइज कर लेते हैं, ज़्यादा समय नहीं लगेगा, दो मिनट मात्र। जैसे जैसे मैं बोलूँगी उस तरह आप लोगों को बोलना है और बताते चलना है। अलिफ की कितनी किस्में? दो किस्में, alif mamdudah, दूसरा है alif maksura. मेरे साथ बोलिए आप लोग, रिवाइज कीजिए। अलिफ की दो किस्में, alif mamdudah और दूसरा alif maksura. alif mamdudah किसे कहते हैं? जिस अलिफ को खींच कर पढ़ा जाए। और अलिफ कब खींच कर पढ़ा जाएगा? जब अलिफ के ऊपर मद हो, यानी कि मद वाले अलिफ को खींच कर पढ़ा जाता है, इसीलिए इस तरह के अलिफ को क्या कहेंगे? alif mamdudah. देख कर पहचान लेंगे, जिस अलिफ के ऊपर मद पाया जाएगा उसको डायरेक्ट बिना देखे ही बोल दीजिएगा आप लोग alif mamdudah. ठीक है, देखेंगे तभी तो बोलेंगे, मतलब देख लीजिएगा कि हाँ अलिफ के ऊपर मद है कि नहीं। ठीक, और जिस अलिफ के ऊपर मद नहीं पाया जाए, मतलब नॉर्मल अलिफ हो, ये भी अलिफ हो, ये भी अलिफ, इसको क्या बोलेंगे? alif maksura, या फिर ये खड़ा ज़बर हो, इसको भी क्या बोलेंगे? alif maksura. ठीक है, उसके बाद से देखिए नून की दो किस्में, noon zahirah और noon gunnah. noon zahirah जिसको जाहिर करके पढ़ा जाए, पूरा लिखा भी जाए और पढ़ा भी जाए, जैसे कि मन तन बान तान शान। और noon gunnah जिसको लिखा जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता है, जैसे कि माँ कहाँ, इस नून में बीच में नुक्ता नहीं होता है। वाव की तीन किस्में, waw maroof, waw majhool, waw madulah. waw maroof उस तरह के वाव को कहते हैं जिसको खींच कर पढ़ा जाए, नूर, हुजूर, दूर। ठीक है, waw majhool उस तरह के वाव को कहते हैं जिसको खींच कर नहीं पढ़ा जाए, नहीं पढ़ा जाए, जैसे कि चोर, मोर, जोर। और waw madulah उस तरह के वाव को कहते हैं जिसको लिखा तो जाए लेकिन पढ़ा ना जाए, जैसे कि ख्वाब, ख्वाहिश। ठीक है, ख्वाहिश नहीं ख्वाहिश। और हे की भी दो किस्में, haae malfuzi और haae mukhtafi। उस तरह के हे को कहते हैं haae malfuzi जिसको लिखा भी जाता है और पढ़ा भी जाता है, जैसे कि वाह बादशाह राह विदगा। और haae mukhtafi उस तरह के हे को कहते हैं जिसको लिखा तो जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता है, जैसे कि जामा लिखा गया है लेकिन क्या पढ़ा जाएगा? जामा पढ़ा जाएगा, जामा, जमाना, ज़माना, रवाना, खाका वगैरह। और ये की भी दो किस्में, yaae maroof और yaae majhool। yaae maroof छोटी ए को कहते हैं जिसको खींच कर पढ़ा जाए, जैसे कि गरीब, अमीर, छोटी, बड़ी, ठीक है। और yaae majhool बड़ी ये को कहते हैं जिसको खींचकर नहीं पढ़ा, जैसे कि शेर, चले, बड़े वगैरह वगैरह। देखिए दो मिनट में कितना जल्दी हम लोग रिवाइज़ कर दिए। आई होप आप लोग को हर एक एक पॉइंट समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो कमेंट में लिख कर ज़रूर बताएं कि हाँ हमें हर एक एक पॉइंट समझ में आ गया है। और वीडियो को लाइक ज़रूर करें और जितना ज़्यादा हो सके आप लोग शेयर करें। आप लोग के कॉन्टैक्ट में जितने भी लोग हैं चाहो तो आप शेयर कर दे दबा कर, और उसके साथ साथ स्टेटस वगैरह भी लगा दे ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। जो भी आप लोगों के छोटे बड़े भाई बहन हैं, छोटे से छोटे बड़े से बड़े लोगों तक वीडियो को शेयर करें ताकि सभी लोगों तक ये वीडियो पहुँचे और जिनको उर्दू सीखने की दिली ख्वाहिश है वो उर्दू को सीख सके, ठीक है। तो चलिए आई होप आप लोग शेयर वगैरह कर दिए होंगे। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, बेधड़क बेझिझक लीजिए स्क्रीनशॉट, और इतना देर में तो आई होप ले ही भी लिए होंगे। अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लेना है ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।